हेलो दोस्तों, इस वीडियो में बात करेंगे Bajaj Auto के बारे में। यह है वन आवर चार्ट और यहाँ पे आप देख सकते हैं कल के दिन में काफ़ी भारी गिरावट देखने को मिला। 4200 के आसपास ट्रेड कर रहा था, उसके बाद क्लोजिंग दिया है 4000 पे। अब आगे क्या करना चाहिए उसके बारे में बात करेंगे। सबसे पहली बात यहाँ पे आप देख सकते हैं सपोर्ट लिया ज़रूर है 3980 के पास। एक बार यहाँ पे रिवर्स हुआ था और एक बार अभी यहाँ पे रिवर्स हुआ है। सो अगर ये सपोर्ट सस्टेन होता है तो फिर यहाँ से एक अपसाइड देखने को मिलेगा। ऊपर में जब तक ये वाले लेवल क्रॉस नहीं होते तब तक एक रेजिस्टेंस देखने को मिल सकता है। एक बार 4090 यानी 4090 क्रॉस होगा तो एक और अपसाइड देखने को मिलेगा। सो अगर आप स्विंग ट्रेड लेना चाहते हैं तो इस लेवल पे ले सकते हैं। नीचे की तरफ 3980 का स्टॉप लॉस रखें। उसके नीचे अगर जाता है तो कहाँ पे रुकेगा उसके बारे में बात करते हैं। चलते हैं वन डे चार्ट की तरफ। पहले ये बता दूं, वन आवर चार्ट में आरएसआई जो है वो काफ़ी नीचे आ चुका है। सो यहाँ से एक रिवर्सल देखने की चांसेस काफ़ी ज़्यादा है। वन डे चार्ट की अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ये जो लेवल है यहाँ पे सुपर ट्रेंड का सपोर्ट है 3886 पे, लेकिन जिस हिसाब से ये वाली स्टिक ऊपर की तरफ मूव हुई है मुझे लग, लग नहीं रहा है कि अगर यहाँ से गिरावट आती है तो यहाँ पे रुकेगा। ये मोस्ट लाइकली इस लेवल पे रुक सकता है या फिर 3550 के पास रुक सकता है। सो अगर मार्केट में थोड़ा करेक्शन आता है तो 400 से 500 रुपये का डाउनसाइड भी देखने को मिल सकता है। लेकिन अगर कल के दिन में रिवर्सल देखने को मिलता है मार्केट में तो 3980 का जो सपोर्ट है, ये वाला सपोर्ट, इस पे नज़र रखें। इसके नीचे अगर जाता है तो प्रॉब्लम हो सकता है, नीचे की तरफ और मूव हो सकता है। लेकिन अगर ये सपोर्ट सस्टेन करके रिवर्स होता है तो यहाँ से 100 से 200 रुपये का अपसाइड देखने को मिल सकता है Bajaj Auto में। सो 3980 के लेवल्स पे नज़र रखें। इसके नी-, नीचे अगर जाता है तो आप शॉर्ट कर सकते हैं। इसके ऊपर अगर रिवर्स होता है यहाँ से तो एक बाइंग अपॉर्चुनिटी ज़रूर बनेगी Bajaj Auto में। Thanks for watching this video. Please do subscribe for regular updates.